आज मैं बनाऊंगी fulgovi और मटर की बहुत ही tasty recipe. इस रेसिपी को आप रोटी, राइस, पराठा किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं और ये रेसिपी बहुत टेस्टी लगती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये रेसिपी। तो इसे बनाने के लिए मैं यहाँ पे एक ग्राइंडिंग जार ले ली हूँ। सबसे पहले मसाला का एक पेस्ट बनाएंगे। तो इसके लिए ग्राइंडिंग जार में 2 हरी मिर्च डाल देंगे, साथ ही अदरक और लहसुन डाल देंगे। मैं यहाँ पे 2 इंच अदरक और 6 से 7 कली लहसुन के ली हूँ। अब हम लोग इन सारी चीज़ों के साथ धनिया पत्ता डाल देंगे। धनिया पत्ता सब्जी में बहुत अच्छा फ्लेवर लेके आएगा, लेकिन अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। धनिया पत्ता को डाल के अब इन सारी चीज़ों का एक अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। तो ये देखिए मैंने पेस्ट बना लिया है, बिल्कुल ऐसे ही पेस्ट बनाना है। अब हम लोग इस पेस्ट को साइड में रखेंगे और फिर चलेंगे नेक्स्ट प्रोसेस में। तो मैं यहाँ पे ले ली हूँ आधा कप दही। अब हम लोग सारे सूखे मसाले इसमें मिक्स करके रखेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच haldi powder, फिर इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, 1 छोटी चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। अब हम लोग इसमें ऐड करेंगे 1 चम्मच बेसन। बेसन डालने से हम लोग का जो सब्जी है वो बहुत टेस्टी बनेगी और साथ ही साथ उसका जो ग्रेवी है बहुत थिक बनेगी और हमारी सब्जी को बहुत ही एक अच्छा टेस्ट देगी। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करके इसको साइड में करके रख देंगे। तो ये देखिए मैं इसका एक स्मूथ पेस्ट बना ली हूँ। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो मैं यहाँ पे पानी गर्म करने रखी थी। गर्म पानी में हमने fulgovi को डाल के रख दिया है। इसमें डाल देंगे 1 चम्मच नमक और आधी छोटी चम्मच haldi powder और इन सारी चीज़ों को मिक्स करके हमें तकरीबन 2 से 4 मिनट के लिए रख देना है, ताकि fulgovi में अगर कोई गंदगी हो, कीड़ा मकोड़ा हो तो वो साफ़ हो जाए। तो तकरीबन 4 से 5 मिनट बाद हम लोग इसको पानी से निकाल लेंगे। तो ये देखिए मैं सारा fulgovi को निकाल ले रही हूँ। गैस को इसमें ऑन नहीं करना है, बस गर्म पानी करके उसमें गर्म पानी में ही fulgovi को छोड़ना है। तो ये देखिए मैं सारे fulgovi को निकाल ली हूँ। सारा fulgovi को निकाल के हम लोग अच्छे से थोड़ा ठंडा कर लेंगे। उसके बाद हम लोग चलेंगे सब्जी बनाने के प्रोसेस में। तो ये देखिए सारा fulgovi को मैं निकाल ली हूँ। अब हम लोग चलेंगे सब्जी बनाने के लिए। तो मैं यहाँ पे एक कढ़ाई गरम करके रखी हूँ। कढ़ाई में डाल देंगे तेल। तो मैं यहाँ पे सरसों तेल यूज़ कर रही हूँ, आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे तकरीबन 2 से 3 मिनट सरसों तेल को अच्छे से गर्म करके रखी। उसके बाद सारा fulgovi को इसमें ऐड करके थोड़ा सा मिक्स करेंगे। तेल का छींटा नहीं आए इसके लिए इस तरह से हम लोग इसको कवर कर देंगे और कवर करके तकरीबन 2 से 4 मिनट तक हमने इसे पका लेना है। मतलब कि fulgovi को अच्छे से फ्राई कर लेना है। जितना अच्छे से fulgovi फ्राई होगी उतना ही अच्छी सब्जी बनेगी। तो तकरीबन 5 से 7 मिनट तक हमें इस तरह से चलाते हुए fulgovi को पका लेना है। जैसे ही fulgovi अच्छे से फ्राई होगी तब हम लोग इसको निकाल लेंगे और उसी कढ़ाई में अब हम लोग सब्जी बनाएंगे। तो इसके लिए कढ़ाई जब गर्म रहे तभी हम लोग इसमें तेल डाल देंगे और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। तो मैं यहाँ पे 2 तेज़पत्ता डाल रही हूँ, 1 इंच दालचीनी का टुकड़ा डाल रही हूँ, 4 से 5 काली मिर्च डाल रही हूँ, 3 हरी इलायची को मैं इस तरह से तोड़ के डाल दी हूँ और एक काली इलायची भी तोड़ के डाल दी। फिर इसमें 1 चम्मच जीरा डालेंगे और इन सारी चीज़ों को अच्छे से पकने देंगे। जीरा जब तेल में अच्छे से चटकने लगे तब हम लोग इसमें डाल देंगे कटा हुआ प्याज। तो मैं यहाँ पे एक मीडियम साइज़ के प्याज को इस तरह से बारीक काट के ले ली हूँ। प्याज को हमें अच्छे से तेल में भुनना है। जितना अच्छे से प्याज भुनेगा उतना ही tasty sabji बनेगी। प्याज जब अच्छे से भुन जाएगा, इसका कलर चेंज हो जाएगा, तब हम लोग इसमें ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट जो मैंने पहले से ही बना के रखी थी। अदरक लहसुन, हरी मिर्च और धनिया पत्ता का, इन सारी चीज़ों को हमें इसमें डाल देना है और इन सारी चीज़ों को थोड़ा देर के लिए हमें पका लेना है। तकरीबन 4 से 5 मिनट तक मसाला को पकाएंगे। ध्यान रहे कि अदरक लहसुन का जो कच्चा टेस्ट है वो निकल जाए, तभी हम लोग की अच्छी sabji बनेगी। तो इस तरह से मिक्स करते हुए हमें इसको पका लेना है। तकरीबन 4 से 5 मिनट तक हमें इसको पका लेना है। 4 से 5 मिनट बाद अब हम लोग इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा haldi powder और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। haldi powder paste में हमने यूज़ किया है, लेकिन फिर भी इसमें थोड़ा सा डालेंगे ताकि sabji का अच्छा कलर आए। अब इन दोनों को अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करके तकरीबन 1 से 1.5 मिनट तक पका लेंगे ताकि कश्मीरी लाल मिर्च और haldi powder जो है वो अच्छे से पक जाए। ये जब अच्छे से पक जाएंगे तब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और पानी डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये देखिए ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम लोग इसमें ऐड करेंगे दही वाला मसाला पेस्ट जो हमने पहले से रेडी करके रखी है। मसाला पेस्ट को सारा डाल देंगे इसमें। मसाला पेस्ट को डालने के बाद सारे चीज़ों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम को मीडियम कर देंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। मसाला पेस्ट को ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स करते हुए हमें तकरीबन 3 से 4 मिनट पका लेना है ताकि दही अच्छे से पक जाए और साथ ही साथ सारा तेल ऊपर आ जाए। तो जब तक हम लोग का तेल ऊपर नहीं आता तब तक हमें पकाना है। इसमें डाल देंगे टमाटर का पेस्ट जो आधा कप के करीब जो मैंने पहले से बना के रखी। टमाटर के पेस्ट को डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक ताकि टमाटर थोड़ा जल्दी पक जाए और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके कवर करके तकरीबन 3 से 4 मिनट तक पका लेंगे। तो ये देखिए मैं इसको कवर करके छोड़ दी हूँ। अब 3 से 4 मिनट बाद इसका ढक्कन हटाएंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये देखिए मसालों से तेल अलग होने लगा है। तो मसाला हम लोग का ऑलरेडी रेडी हो गया है। अब हम लोग इसमें ऐड करेंगे हरा मटर। तो मैं यहाँ पे उबला हुआ मटर डाल रही हूँ, आप यहाँ पे कच्चा मटर भी ऐड कर सकते हैं। ये तकरीबन 1 कप के करीब है। मटर को डाल के मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें ऐड करेंगे fulgovi जो हमने पहले से फ्राई करके रखी हुई है और मसालों के साथ fulgovi को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए सारा मसाला अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम लोग इसमें ऐड करेंगे पानी। तो मैं यहाँ पे तकरीबन 1 गिलास पानी ऐड कर रही हूँ, क्योंकि हमें fulgovi को पकाना है इसलिए अभी मैं यहाँ पे तकरीबन 1 गिलास पानी ऐड करके अच्छे से मिक्स करके इसको कवर करके तकरीबन 7 से 8 मिनट तक हम लोग इसको पका लेंगे ताकि fulgovi अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो ये देखिए मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। अब थोड़ा सा पानी और ऐड करके इसको कवर करके 5 से 7 मिनट तक हम लोग इसको छोड़ देंगे मीडियम फ्लेम पे।
अगर आपको fulgovi में ग्रेवी बिल्कुल भी नहीं चाहिए तो आप पानी का इस्तेमाल कम करें। तो 6 मिनट बाद मैं पैन का ढक्कन हटा रही हूँ और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो fulgovi हम लोग का ऑलमोस्ट कुक हो गया है, बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करेंगे इसको। अब हम लोग इसमें ऐड करेंगे कसूरी मेथी और इसमें डालेंगे गरम मसाला पाउडर। गरम मसाला का इस्तेमाल हमने नहीं किया था तो गरम मसाला डाल के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और ये हम लोग का fulgovi की sabji बनके तैयार है। मुझे इतना ही ग्रेवी रखनी है क्योंकि जैसे जैसे ये ठंडी होगी वैसे वैसे इसका थिकनेस बढ़ती जाएगी। लास्ट में थोड़ा सा अदरक का जुलियंस इसमें डाल देंगे और धनिया पत्ता कटा हुआ, इसमें ये धनिया पत्ता ज़रूर डालें, इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो ये हम लोग का fulgovi की sabji बनके तैयार है। अब हम लोग इसको सर्व करेंगे। तो सर्व करने के लिए एक सर्विंग बोल में इसको निकाल लेंगे और ये देखिए कितना टेस्टी दिख रही है। तो अगर आपको ये fulgovi की sabji अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करके पास में रहे बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें।